हाथरस मामले में आज फिर S.I.T. की टीम पिर्टा परिवार से मिली पिर्टा के पिता का बयान दज कराया जा रहा है हाथरस में आज डाडनीतिक दोरा यूपी के पूरू सीएम अकलेश यादव, जैन चौधरी और चंद शेकर हाथरस जाएंगे पिरिट परिवार से मिलाकात करेंगे हाथरस मामले की जाँच अब CBI करेगी, हाथरस कारण में पुलिस पर आक्शन से IPS असोसियेशन नाराज है, पूछा डीम पर कारवाई क्यों नहीं बीजेपी विधायक सुरेंदी सिंग ने विवादिक बयान दिया, कहा सभी माता पिता अपनी लड़कियों को अच्छे संसकार दें, तब ही रेप की घटनाये रुख सकती है अलिगड़ में चार साल की मासूम बच्ची के साथ दुश्कर्म किया गया, कंभीर हालत में बच्ची को अस्पताल में भरती करवा गया पुलिस के अंसार बच्ची की हालत अभी स्तिर है, आरोपी नाबाली बच्ची का रिष्टदार है, आरोपी मांसे ग्रूप से अंस्टेबल है, आरोपी की तलाश जारी अंडिये में सीट शेरिंग पर बात नहीं बन रही, जेपी नडड़ा के घर पर हाई लेवल बैठेक जारी है, बैठेक में अमित्शा, फटनविस भी मौझूद है LGP पर आज BJP बड़ा फैसला ले सकती है, BJP को अपने कोटे से LGP को सीट देना है, जबकि मांजी क्वी पार्टी को जेडियू अपने कोटे से सीट दी बिहार चुनाओ को लेकर महागरबंदन में सीटों का एलान हुआ, RJD 144 सीटों पर चुनाओ लेगी कॉंग्रेस को महागरबंदन में 70 सीटी मिली, जबकि लेक्ट पार्टीों को भी 29 सीट मिली शितिश पसाद ने NCB पर गंभीर आरोप लगाया, कहा बड़े अक्टर्स का नाम लेने के लिए दबाव बना गया शितिश ने कहा पहले उन्हें करंट जोहर का नाम लेने के लिए मजबूर किया गया और फिर रनवीर, अरजुन रामपाल का नाम लेने के लिए दबाव बना गया सिशान्द और ड्रक्स मामले में फिल्म अबिनेता अक्षे कुमार ने खुल कर अपनी बात रखी, कहा ड्रक्स की बाद जूटी नहीं, लेकिन इंडस्ट्री को बदनाम करना गलत है बॉलिवूड में ड्रक्स इंडिकेट की चल रही जांच के बीच करोना ने दस्तक दी, NCB के डिपिडी डिरेक्टर केपिएस मलहुत्रा करोना संक्रमित हो गए करोना रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद केपिएस मलहुत्रा मुंबई से दिल्ली लोटा है, केपिएस मलहुत्रा ने भी डिपिका से पूच्टाश की थी देजभव में करोना के अब तक 65,39,374 केस सामने आए, जबकि 9,37,625 एक्टिव केस है भारत में सबसे पहले करोना वैक्सीन किसे लगेगी? आज संडे समवाद में स्वास्वमंत्री हर्शुवदन जवाब देंगे आउस्वोर्ड युनिवर्सिटी के करोना टीका को दिसंबर के अंद तक मन्जूरी मिल सकती है जिसके बाद 6 महने के अंदर टीका करन्च शुरू हो जाएगा जमो कश्मीर में पाकिस्तान की नापाक हरकत जारी है पुंच में पाकिस्तान ने फिर सीसफायर का उलंगन किया भारती सेनर ने मूँ तोड जवाब दिया IPL 13 में आज दो मुकाबले खेले जाएंगे पहला मैच हैदराबाद और मुंबाई के बीच होगा जबकि दूसरा मुकाबला पंजाब और चन्नाई के बीच खेला जाएगा